दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि एमपी चॉइस फिलिंग की डेट आ चुकी है, तो मेरा सजेशन ये है कि आप जल्दी से जल्दी mp police का चॉइस फिलिंग कर लीजिए, उसका पेमेंट जो एक सौ सोलह रुपये है वो कर लीजिए। कुछ लोगों का कहना है कि mp police में जैसे कि हमने चॉइस फिलिंग नहीं की तो उसके बाद क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों ने चॉइस फिलिंग नहीं की, व्यापम उनको ऑटोमेटिकली कोई भी ब्रांच जो भी बची होगी उनके हिसाब से वो उनको दे देगा। तो मेरा सजेशन ये है कि आप चॉइस फिलिंग कर लीजिए। आप चाहते हैं कि पुलिस में ज्वाइन नहीं होना है तो आप छोड़ देंगे कि हमें चॉइस फिलिंग नहीं करनी, हमें पुलिस में नहीं जाना है। कुछ लड़के होंगे जो दूसरे एग्जाम में पास हो गए होंगे, उनको ब्रांच तो मिल ही जाना है, सबको ब्रांच मिलना है, ऑटोमेटिकली ब्रांच मिलना है। तो अगर आप चॉइस में रखना चाहते हैं कि हमें दूसरी जॉब करनी है या दूसरी जॉब में नहीं हुआ तो फिर पुलिस ज्वाइन करनी पड़ेगी, तो समझ रहे हैं ना, जैसे कि आप चाहते हैं कि पटवारी में सिलेक्शन हो जाए लेकिन गलती से पटवारी में नहीं हुआ तो पुलिस में तो आपको कोई भी ब्रांच मिल जाएगी फिर। तो मेरा सजेशन ये एक सौ सोलह रुपये का कंजूसी ना करें, एक सौ सोलह रुपये के पे करके आप चॉइस फिलिंग कर लीजिए आपकी चॉइस का। इधर पटवारी में हो जाता है या दूसरे एग्जाम में हो जाता है तो आप उधर ज्वाइन कर लीजिएगा, लेकिन इधर मत छोड़िए, चांस चला गया तो चला गया, समझ रहे हैं ना आप। तो जल्दी जल्दी चॉइस फिलिंग कर लीजिए, अदरवाइज़ व्यापम आपको कोई भी रैंडमली कोई भी सिलेक्टेड ब्रांच दे देगा, जैसे कि एस ए एफ वगैरह या फिजिकल ट्रेनिंग सेंटर, जो आप नहीं चाहते हैं, कोई भी नहीं चाहता है। ऐस, इसका मतलब ये नहीं है कि ऐसे ब्रांच बुरी है, अच्छी है। बहुत सारे लोग जो पढ़ना आगे पढ़ना चाहते हैं वो ऐसे ब्रांच चूज़ करते हैं, लेकिन मेरा सजेशन ये है कि आपको जो ब्रांच पसंद है वो आप चॉइस कर लीजिए, ज्वाइन करना ना करना वो बाद में आपको देखा जाएगा। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मैं न्यू इन्फॉर्मेशन आप तक लाता रहूँगा। Thank you दोस्तों।